मेरे सभी किसान भाइयों को नमस्कार। मेरा नाम है नितेश जैन और आप सबका स्वागत करता हूं मैं Anaaj के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे BASF कंपनी की Acrisio दवाई के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Acrisio इसका सही प्रोनाउंसिएशन है और Acrisio दवाई के इस वीडियो में आपको इस दवाई की तमाम तरह की उपयोगिता बताएंगे, इसके टेक्निकल नाम के बारे में जानकारी देंगे और साथ ही साथ में दोस्तों इसकी डोज कि कितनी मात्रा आपको Acrisio दवाई की लेनी है उसके बारे में भी जानकारी देंगे। कौन-कौन सी फसल में ये उपयोग में आती है, कितने एकड़ खेत में, कितनी एकड़ ज़मीन में कितने लीटर पानी मिलाना है, कौन सी अन्य दवाई डालनी है, इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, ये तमाम महत्वपूर्ण जानकारियां देंगे आपको वीडियो के मध्य में महत्वपूर्ण बातों के हिस्से में। और वीडियो के अंत में दवाई करते समय आपको किन-किन बातों की विशेष सावधानियां रखनी है उन सब के बारे में भी जानकारी देंगे दोस्तों। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ में और अभी तक भी अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले वीडियो को लाइक करके शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले। आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं कि इसका उपयोग मुख्य रूप से अंगूर, सेब, आम, खीरा में कर सकते हैं आप और इसी वर्ग की तमाम फसलें जिसमें आप इसको उपयोग कर सकते हैं। अंगूर के लिए तो ये दवाई वरदान है दोस्तों। कैसे वरदान है जो आगे आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले इसका टेक्निकल नाम बता देते हैं। Metrafenone 50% SC फॉर्मुलेशन में ये दवाई आती है और इसकी डोज आपको बताएं दोस्तों, ये मात्र आपको 100 ml प्रति एकड़ लेनी है। मात्र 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 100 ml प्रति एकड़, मतलब एक एकड़ में 10 स्प्रे टैंक लगाने हैं। स्प्रे टैंक 16 लीटर का एक स्प्रे टैंक होता है, तो उस एक स्प्रे टैंक में मात्र आपको 10 ml Acrisio दवाई डालनी है और एक एकड़ में मात्र 100 ml आपको दवाई लगानी है। अब आपको जानकारी दे देते हैं इसकी महत्वपूर्ण बातों की। ये ख़स्ता फफूंदी की रोकथाम के लिए प्रयोग किया जाता है। जो ख़स्ता फफूंदी अंगूर में लगती है, सेब में लगती है, खीरा में लगती है और तमाम तरह की सब्जियों में लगती है, ज़्यादातर फल की फसलों में लगती है, तो उन सभी के लिए ये उपयोग किया जाता है। ये यू एट समूह में भारत में उपलब्ध एकमात्र रसायन है। जो यू एट समूह है उसमें एकमात्र रसायन है भारत में जो ये उसके अंतर्गत आता है और इसलिए अंगूर और सेब में प्रभावी ख़स्ता फफूंदी प्रतिरोध प्रबंधन के लिए सबसे अच्छा उपकरण है। ये हाइपवे की नोक पर फंगस की गतिविधि को बाधित करता है और फंगस के विकास को रोकता है। अपने प्रणालीगत रसायन के कारण ये पूरी छतरी को ख़स्ता फफूंदी से प्रभावी ढंग से बचाता है। छतरी मतलब पूरे पत्ते को, जो अंगूर का पत्ता होता है, सेब का पत्ता होता है, उसको पूरे पत्ते को ये बचाता है ख़स्ता फफूंदी से, कोमल फफूंदी से और दूसरे fafundinashak रोगों से। ये एक व्यापक रोग नियंत्रण है और नई रसायन विज्ञान और कार्रवाई की अनूठी विधा है।
ये प्रतिरोध प्रबंधन में अच्छा उपकरण, इसके कारण कम जोखिम वाले रसायन विज्ञान के साथ दोहरी क्रिया का तरीका है। ये प्रोटेक्टिव और सिस्टमेटिक तरीके से फंगस को कंट्रोल करता है। अब दोस्तों सिस्टमेटिक प्रोटेक्टिव में क्या फर्क होता है कि अगर आपने फफूंदी नाशक रोग नहीं लगा है, फफूंदी रोग नहीं लगा और उससे पहले इसका स्प्रे कर दिया तो ये फफूंदी नाशक रोग को आने नहीं देगा। और सिस्टमेटिक का मतलब ये है दोस्तों कि आप चाहे स्प्रे कहीं भी करें, तने में करें, जड़ में करें, पत्ते में करें, फूल में करें, फल में करें, ये पूरे पौधे को दवाई ऑटोमेटिक कवर कर लेगी सिस्टमेटिक के जरिए। यही कारण है कि ये दवाई का बहुत ही अच्छा परिणाम है, खास करके अंगूर और सेब में। तो अब आपको ग्राफिक्स के जरिए, इमेज के जरिए बता देते हैं कि ये अनट्रीटेड दवाई का है पौधा जिसमें दवाई नहीं करी है और ये ट्रीटेड है, तो आप देखो पत्ते में कितना बड़ा फर्क आपको दिख ही रहा है। और दूसरों और दोस्तों ग्रेपस्यूटिकल जो बीमारी बोलते हैं, जो छेद आ जाते हैं पत्ते में, और ये micromigration and respiration of Acrisia, ये इनको इनहेल करता है और इसीलिए ये अंगूर के गुच्छे जो आते हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे आते हैं। स्प्रे डिपॉजिट ऑफ एक्रेशिया और micro migratory distribution of Acrisia, ये इसका काम है कि ये पत्ते को बहुत ज़्यादा अच्छा हरा, तंदुरुस्त, बिना रोग वाला, बिना फफूंद वाला, बिना जंक वाला, बिना किसी भी तरह की fafundinashak बीमारी से ग्रसित रखता है। किसी भी तरह की बीमारी को ये नहीं आने देता है। यही कारण है कि अंगूर और सेब के लिए इसको वरदान कहा गया है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं सावधानियों की। सावधानी रखना बेहद ज़रूरी है। बच्चों को इन दवाइयों की पहुंच से दूर रखना है और जब भी आप इसका घोल बनाएं तो साफ बर्तन में साफ पानी लेके बिल्कुल हिलाने के बाद में ही दवाई का प्रयोग करें। और हाथ के दस्ताने, मुंह पे मास्क हमेशा लगाए रखना है। भूखे पेट कभी भी दवाई का स्प्रे नहीं करना है। और जब भी आप दवाई का स्प्रे पूरा कर लें तो जो खाली बॉटल बचती है, खाली डिब्बा बचता है, उसको आबादी से दूर तोड़ मोड़ के जमीन में गाड़ देना है। स्प्रे करते टाइम आपको कभी भी हवा से विपरीत दिशा में स्प्रे नहीं करना है, मतलब जिस दिशा में हवा बह रही है उसी दिशा में आपको स्प्रे करना है, ताकि दवाई की एकमात्र बूंद भी वेस्ट नहीं जाए, दवाई आसपास के खेतों में जाके नहीं लगे और दवाई का बिल्कुल वहीं पे ही स्प्रे हो जहां पर उसकी जरूरत है। और दोस्तों बेहतर परिणामों के लिए हमेशा नैपसेक स्प्रे पंप और फ्लैट फैन नोजल का ही प्रयोग करना है। जितना हो सके आपको ये ध्यान रखना है कि आपको मधुमक्खी पालन के क्षेत्र में, मछली पालन के क्षेत्र में दवाई का प्रयोग हवा या पानी के माध्यम से उनको किसी प्रकार का नुकसान नहीं हो। अंतिम आवेदन दवाई का जब भी आप करें और फसल कटाई जब भी आप करें उसके बीच में 20 दिन का गैप होना चाहिए। इन चीज़ों का भी आपको बिल्कुल अक्षरशः पालन करना है। तो दोस्तों ये थी Acrisio के बारे में पूरी वीडियो। अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें और ये थी पूरी जानकारी Acrisio के बारे में। आने वाले वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे BASF कंपनी की मैरीवॉन fungicide के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ में, ऐसे ही हमें प्यार देते रहिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन का घंटी वाला बटन जरूर दबा लीजिए दोस्तों, ताकि आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहे और आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे। दोस्तों नमस्कार।